हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Sn ki Pathshala में, जहां हम आज एक फॉर्मल लेटर से डील करने वाले हैं। ये जो मैं लेटर बताने वाला हूं वो class ninth, tenth, eleventh and twelfth सभी के लिए इंपॉर्टेंट है और सभी बोर्ड्स के लिए इंपॉर्टेंट है। यानी कि आप किसी भी बोर्ड से पढ़ रहे हो, वो State Board हो या सेंट्रल बोर्ड हो, आप सभी के लिए ये इंपॉर्टेंट है। तो आज हम इसमें बात करने वाले हैं। मैं यहाँ केवल डील नहीं करूँगा इससे और केवल बताऊँगा नहीं, हर एक वर्ड का मीनिंग भी समझाते चलूँगा और आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे इसको ईजिली लिखना है। तो इसका सब्जेक्ट आपको दिख ही रहा होगा, क्वेश्चन पढ़ते हैं और समझते हैं। जैसे आपको क्वेश्चन आएगा, write an application letter to the headmaster of your school to issue some books from school library. आपको एक application letter लिखना है, अनुरोध पत्र कहते हैं इसे हिंदी में। अगर आप हिंदी में लेटर सीखना चाहते हैं तो आप इसको देखकर भी इस पैटर्न के थ्रू आप हिंदी में लिख सकते हैं, क्योंकि मैं उसको बताने वाला हूँ। आपको लिखना किसे है, headmaster को। अब देखिए कभी-कभी क्या होता है स्कूल्स में कि headmaster की जगह हेड मिस्ट्रेस या फिर प्रिंसिपल लिखा हुआ रह सकता है, तो इसमें कुछ नहीं टेंशन आपको लेना है, बस जहां पर headmaster है वहां पर आपको प्रिंसिपल या हेड मिस्ट्रेस करना होता है। ऑफ योर स्कूल माने खुद के स्कूल के। एंड देन क्या करना है, बोलना है उनको कि इशू कर दीजिए, क्या कर दीजिए, बुक्स, कहाँ से, स्कूल की जो लाइब्रेरी है उससे। हालांकि इस लाइब्रेरी वाले चैप्टर पर आपको और भी लेटर्स देखने को मिलेंगे जो इंपॉर्टेंट होंगे, वो मैं आगे अपलोड करके आपको बताऊंगा। अभी हम फिलहाल देखते हैं कि कैसे हम इसको कंप्लीट कर सकते हैं इजी वे में। स्टार्टिंग आपको पता ही है, जैसा कि मैंने इससे पहले सारे लेटर्स कराए हुए हैं तो उसमें आपने देखा ही होगा, उसी तरह से इस लेटर को भी हम करने वाले हैं। To the headmaster, name of the school. अब आप जिस स्कूल से होंगे उसका यहाँ पर आपको नेम फिल करना है। उसके बाद है address of the school. Address जो होगा, एड्रेस जहाँ पर वो स्कूल होगा उसको आपको यहाँ फिल करना है। देन आपको क्या करना है, डेट लिखना है। यहाँ पर उसी दिन का डेट लिखिएगा जिस दिन आप इसको सबमिट करने वाले हैं। यहाँ तक क्लियर है। इसके बाद आपको लिखना होता है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट आपको ध्यान से लिखना होता है समझ करके, क्योंकि इससे एक मार्क्स इसमें मिलता है। तो सब्जेक्ट है application to issue book from library, यानी कि एप्लीकेशन लिखा जा रहा है क्या करने के लिए, इशू करने के लिए बुक या बुक्स भी कर सकते हैं फ्रॉम लाइब्रेरी। कंप्लीट है। देन हम जब स्टार्ट करते हैं तो ग्रीट करते हैं पहले, तो लिखेंगे रिस्पेक्टेड सर, या फिर आप मैडम भी लिख सकते हैं यहाँ पर, अगर मैम हो आपके स्कूल में मैडम पढ़ाती होंगी या फिर हेड मिस्ट्रेस होंगी तो ठीक है। With due respect and humble submission I beg to state that I am a student of your school class. अब क्लास आपको मेंशन करना है कि आप किस क्लास में हैं, नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ, जिसमें भी होंगे आप यहाँ फिल कर लेंगे। ये सबके लिए सेम रहेगा ये पैराग्राफ, ठीक है। तो यहाँ ब-, समझिएगा कि सविनय निवेदन यह है कि मैं आपसे अनुरोध करता हूँ कि मैं आपके स्कूल का एक विद्यार्थी हूँ और मैं का-, क्लास कितना जो लिखा होगा उस क्लास में पढ़ता हूँ, मैंने इस क्लास का विद्यार्थी हूँ। कंप्लीट है यहाँ तक। दूसरा पैरा में हम डिस्क्राइब करते हैं। इसका पहला क्या था, पहले ग्रीटिंग के बाद हम लोग पहला पैरा लिखे जिसमें हम उनको थैंक्स कहते हैं या फिर बताते हैं कि मैं आपका आज्ञाकारी हूँ एटसेट्रा करके। और लास्ट में हमको बताना होता है या फिर आप कौन हैं, अपना इंट्रोडक्शन दे सकते हैं। और उसके बाद आपको बताना होता है मेन रीज़न, आखिर आप लेटर को लिख क्यों रहे हैं, वो आपको सेकंड पैरा में लिखना है। जैसे I want to issue some books from the library for my study, मैंने कि मैं इशू करना चाहता हूँ कुछ बुक्स को, कहाँ से, लाइब्रेरी से, मेरी स्टडी के लिए, पढ़ाई के लिए। माई, अब रीज़न भी तो होगा ना इसका, क्यों आपके पास बुक अवेलेबल नहीं है, तो उसके लिए आप रीज़न दीजिए। जैसे my parents are not so rich, मेरे जो माता पिता हैं वो बहुत ज़्यादा अमीर नहीं है, so I am unable to buy these books from the market, इस कारण से मैं असक्षम हूँ खरीदने में इन किताबों को मार्केट से। एज यू नो दैट, जैसा कि आपको पता है, our exam is going to happen next month, और हमारा एग्जाम जो है वो होने वाला है नेक्स्ट मंथ। जैसे कि अभी का टाइम जो चल रहा है इसमें दो महीने के बाद आपको टेंथ और ट्वेल्थ का एग्जाम देखने को मिलेंगे, ठीक है। So I badly need the books to prepare for my upcoming exam, इसलिए मुझे ये बुक्स की आवश्यकता बहुत ज़्यादा है अभी, क्योंकि मेरा आगे एग्जाम आने वाला है। जब आप ऐसा डिस्क्राइब करेंगे तो जाहिर सी बात है आपकी बातें समझ में आ जाएंगी। बहुत लेंदी नहीं करना होता है लेटर को, लेटर को सिंपल और साधारण वर्ड्स में, लेकिन ग्रामेटिकल एरर ना हो ये भी ध्यान रखते हुए लिखना चाहिए। जब ये दोनों पैरा कंप्लीट हो जाते हैं तो हम आते हैं इसके बाद थर्ड पैरा में, जो आपको यहाँ दिख रहा होगा। इस थर्ड पैरा में हम क्या करते हैं, ये देखिए यहाँ रहता है, हम उनको कंक्लूजन लाइन लिखते हैं। उसमें कंक्लूजन लाइन में बताते हैं क्या कि इस कारण से therefore I request you kindly approve my request, इसलिए मैंने जो आपसे, मैं आपसे अनुरोध करता हूं कि जो मैंने रिक्वेस्ट किया है, जो मैंने request that I have made, जो मैंने किया है उसको आप क्या करिए, अप्रूव कर दीजिए। अप्रूवल का मतलब होता है अनुमति दे देना उसको। I will be highly obliged, मैं आपका बहुत ज़्यादा आभारी, एंड थैंकफुल टू यू, मैंने आई विल बी, मैं होऊंगा या रहूँगा, क्या रहूँगा, बहुत ज़्यादा आभारी रहूँगा, बहुत ज़्यादा कृतज्ञ रहूँगा, थैंकफुल टू यू। आगे आपको लिखना होता है थैंकिंग यू, आप ये सब फील कर सकते हैं। लास्ट में आपको राइट साइड कॉर्नर में लिखना है सिंसियरली योर्स या फिर योर ओबीडियंटली या फिर योर मोस्ट ओबीडियंट स्टूडेंट, ऐसे करके कंप्लीट, क्या बोलते हैं उसको हम, हाँ कम्प्लीमेंट्री क्लोज कह सकते हैं। कम्प्लीमेंट देते हुए आप क्लोज करेंगे, लेकिन यहाँ पर फील क्या करना होगा, आपको अपना पूरा नाम, चूंकि आप स्कूल में हैं, देन आपको अपना class, section and roll number. I think अब ये क्लियर होगा, मैंने पढ़ भी दिया और बता भी दिया। एक बार मैं पूरा इसको अच्छे से पढ़ देता हूँ कि आप इसको समझ पाएँ सुन करके। क्वेश्चन आएगा, write an application letter to the headmaster of your school to issue some books from school library. आपको स्टार्ट करना है to the headmaster, name of the school, address of the school and then date. उसके बाद आपको करना है सब्जेक्ट, जो बहुत मेन पार्ट है इसका, लिखना।
सब्जेक्ट को हमेशा अंडरलाइन करिएगा। Application to issue book from library. Respected sir, with due respect and humble submission, I beg to state that I'm a student of your school. Class dash. Dash में आपको अपना क्लास भरना है। I want to issue some books from the library for my study. My parents are not so rich, so I am unable to buy these books from the market. As I, uh, as you know that our exam is going to happen next month, so I badly need, badly मतलब बहुत ज़्यादा जरूरत होता है, need the books to prepare for my upcoming exam. Therefore, I request you to kindly approve my request that I have made earlier या फिर made. I will be highly obliged and thankful to you. Thanking you, your sincerely या फिर your, uh, sincerely yours, name, class, section, roll number, and that's it. इस तरह से लिखेंगे। एंड लास्ट में आपको क्या करना है, पूरे तरह से इस जो लेटर को आप लिखेंगे उसको क्लोज कर दीजिएगा एक बॉक्स के अंदर, यानी कि एनक्लोज रहेगा। अब आपको अगर ये वीडियो समझ में आई हो, कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं, वहाँ मैं आपके, अ, के जो भी प्रॉब्लम हो गए उनका आंसर कर दूंगा। और अगर वो कोई प्रॉब्लम हो किसी वीडियो से जुड़े हुए हो तो भी मैं आंसर करूंगा नए वीडियो में। आपको अगर वीडियो पसंद आई हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका नाम है SnKiPathshala, सर्च करके, और नोटिफिकेशन बेल को जरूर बन-, अ, हिट कर लें, क्योंकि ऐसे ही और भी अमेजिंग वीडियो आपको मिलते रहेंगे, जहां मैं ईजी लैंग्वेज में आसानी तरीके से बात करूंगा और समझाऊंगा आपको लेटर राइटिंग, वो चाहे जित-, जिस भी टाइप का हो, फॉर्मल, इनफॉर्मल, एडिटर, जितने भी लेटर्स हो। साथ में आपको और भी आने वाले जैसे कि पैराग्राफ राइटिंग, एसे राइटिंग, ये सब भी आपको आगे मिल जाएंगे। Thank you so much for watching this video.